गणित में जो त्रिकॉण मिती होती है ना आपने तो बढ़ा होगा बच्छपन में हम लोग अंग्रेजी में उसको ट्रिग्नोमेट्री कहते हैं ये जो ट्रिकॉण मिती है ये जो ट्रिग्नोमेट्री है ये महर्शी आरबट की खोज है उन्होंने सबसे पहले त्रिकॉन मिती दिया है पूरी दुनिया को जानने समझने और सीखने के लिए और आप जानते हैं इसी त्रिकॉन मिती को आधार बनाकर दुनिया में सारा निर्मान कारे चलता है त्रिकॉन मिती अगर आप जानते नहीं है तो आप किसी भी निर्मान कारी में लग नहीं सकते तो सारी दुनिया के निर्मान कारी का आधार और प्रश्ट भूमी महर्शी आरिभट की देन है त्रिकॉन मिती जो उन्होंने समझाई सारी दुनिया गणित में त्रिकोन मिती का आविश्कार भारत में हुआ फिर इसी तरह एक महान महरशी हुए भासकराचारी उन्होंने गणित की सबसे पहली पुस्तक लिखी लीलावती जिसका नाम लीलावती जो थी वो महरशी भासकराचारी की बेटी थी तो अपने बेटी के नाम पर बेटी को जो सिखाते थे गणित में वही सब उन्होंने लिखा पुस्तक में और लीला बती के बारे में कहा जाता है कि वो इतनी कुशागर बुद्धी थी इतना स्थीवर बुद्धी वो बेटी थी कि पेड़ के पत्ते गिन सकती थी और जब भी उसको पेड़ के पत्ते गिनने के लिए कहा गया तो वास्तम में उतने ही पत्ते निकलते थे जितने होते थे और उसको कहा जाता था कि तुम्हारी बुद्धी बहुत तेज चलती है तो कैती थी वो पिता जी की क्रपा है उन्होंने मुझे गणित सिखाया पेड़ के पत्ते गिलने ना कोई आसान काम नहीं है ये कुछ ऐसा ही काम है कि आसमान में तारे गिलने ना और लीलावती इसमें सिद्धस्ती उस लीलावती के नाम से पुस्तक प्रकाशित हुई महर्शी भासकरा चारी की गणित की पहली पुस्तक और सारी दुनिया ने उस पुस्तक को आधार बनाकर अपने हां गणित का ठोट कोर्स बनाया है स्लेवस बनाए आपको हैरानी होगी जानकर दुनिया के बहुत सारे देशों ने अपने गणित का स्लेवस लीलावती के आधार के बनाए एक महान हमारे देश में गणतक यह हुए उनका नाम था महर्शी ब्रह्मुगुप्त इन्हों ने सारी दुनिया को सबसे पहले सिखाया जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग करना यह अंक गणित का जो चार हिस्सा है जोड़, घटाना, भाग और गुणा यह सबसे पहले महर्शी ब्रह्मुगुप्त में पूरी दुनिया को सिखाया और इसके लिए उन्होंने शास्त्र निर्मान किया और महर्शी ब्रह्मुगुप्त के ही नाम यह खोज है कि वर्ग करना और वर्ग मूल करना, घटान करना, घटान मूल करना, यह भी उन्होंने सबसे पहले सूत्र दिया दुनिया को सीखने के लिए और जो बीजगनित हम पढ़ते हैं, जिसको हम आजकल ऐलजबरा केहने लगे हैं, यह ऐलजबरा पुरा का पूरा महर्शी ब्रह्मुगुप्त की देन है, हमारा आजका अलजबरा और उसका सिलेवत, महर्शी ब्रह्मुप्त के लिखे हुए पुस्तकों पर आधारित है सार करते हैं वो थियोरम को पाइथागोरस थियोरम कहते हैं पाइथागोरस का जन्म हुआ इसा से आठ शताबदी पहले और इसा के पंद्रवी शताबदी पहले के भारत के गुरकुलों के रिकॉर्ड बताते हैं कि पाइथागोरस हमारे हां था हम उसको बोधायन प्रमे के करशिय हुए उनके नाम से वो प्रमे पढ़ाई जाती थी भारत में इसा के जन्म के 15 शतावदी पहले कि माने आज से लगबग साड़े 3000 साल पहले वो प्रमे भारत में पढ़ाई जाती थी बोधायिन प्रमे के नाम से और वो प्रमे क्या है करन का वर्ग बरावर लंब का वर्ग धनाधार का वर्ग हिंदी में कहते न हाइपोटिनियूस का स्क्वाइर पर्पेंडिकुलर और बेस के स्क्वाइर के एडिशन के बरावर तो करन का वर्ग बरावर लंब का वर्ग धनाधार का वर्ग ये जो हम पढ़ते हैं ये सबसे पहले बोधायन महरशी की देन है जिसके आदार पर सारी दुनिया ने सीखा पाइथा गोरस ने बेहिमानी करके और चालाकी करके इसको अपने नाम से प्रकाशित करवा लिया और वो आज तक सारी दुनिया इसी ब्रह्म में जी रही इसी तरह से मैथमेटिक्स में मौडर्न मैथमेटिक्स में एक थियोरम इस्तेमाल होती है बाइनोमियल थियोरम अगर थोड़ा गणित आपने उचिस्तर का पढ़ा होगा तो आपको तुरंट ये नाम ध्यान में आएगा बाइनोमियल थियोरम जो दुफ़त प्रमेय है वो सारी दुनिया को सबसे पहले भारत ने दिये और ये बाइनोमियल थियोरम भी महर्शी आरेबट की देन है सारी दुनिया और इसी तरह से हमारे भारत में एक विशे चलता है गणित में जिसको मौडर्न मैथमेटिक्स के नाम से आजकल कहने लगे हैं कैलकुलस और उसके दो हिस्से हैं इंटीग्रल कैलकुलस डिफरेंशियल कैलकुलस ये इंटीग्रल कैलकुलस सबसे पहले भारत में लाया जिस महर्शी ने उनका नाम था मादवाचारे और डिफरेंशियल कैलकुलस पूरी दुनिया को सिखाया जिन महरशी ने, उनका नाम था भासकरा उचारी differential calculus का आज का पूरा syllabus भासकरा उचारी जी की पुस्तक को सामने रख लो तो समझ में आ जाता है और मातवा उचारी जी की जो गणित की पुस्तक है उसको पढ़कर differential एग, वो integral calculus पढ़ो बिल्कुल साफ समझने आजा है और गनित में सबसे ज़्यादा शोथ दुनिया में हुआ है तो वो भारत में हुआ है भारत के बाद दूसरे नमबर पर सबसे बड़े गनित अग्ये माने जाते हैं दुनिया में वो फ्रेंच लोग है फ्रांसी सी लोग इस बात को स्मीकार करते है कि गनित अगर हमने सीखा है और दुनिया ने सीखा है तो वो भारत से सीखा है और गनित की जो मूल बात है शूने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो जिसको हम नमबर सिस्टम कहते हैं ये सारी दुनिया को भारत की देने और आपने मेरे व्याख्यान के पहले वो जो घीट सुना जब जीरो दिया मेरे भारत में वो सच है सारी दुनिया को शून ne फिर एक, फिर दो, फिर नो तक की गिन्टी हमने सिखाए और जो गिंती सिखाएगा वही गनित बनाएगा गनित तो उसी को आएगा जिसको गिंती आएगी जिनोंने गिंती गिनी है और जिनोंने गिंती पड़ी है वही गनित बना सकते हैं और गनित सिखा सकते हैं तो भारत ने सारी दुनिया को गिंती दी है गनित दिया है, गनित के सूत्र दिये है और कुछ गनित के सूत्रों के बारे में तो आप सब जानते है बैदिक गनित का नाम आपने सुना, बैदिक गनित के सूत्र, 17 सूत्र है इन सूत्रों को जो सीख लेगा, वो गनित का इतना बड़ा पंडित हो जाएगा कि कैलकुलेटर से ज़्यादा तेज कैलकुलेशन वो कर पाए कुछ भारतवासी सारी दुनिया में अपना चमतकार दिखाते रहते हैं गणित का एक बहन जी है एक माता जी है नाम नहीं लेना चाहता उनका आप सब समझ जाएंगे एक मिनिट में वो पूरी दुनिया में प्रवास करती है और बड़े बड़े शो करती है लाखों रुपई वो शो के वो लेती है एक एक व्यक्ति वो शो में जाए तो हजारो रुपई की टिकेट खरीदता है डॉलर्स में खरीदता है और वो माता जी सब को यही बताती है गणित के सूत्र और चमतकार इक तरीके से बताती है दसंक का कुछ संख्या लिख दो और दसंकी एग संख्या लिख दो दोनों का गुणा कर दो कैल्किलेटर जितनी देर में बताएगा वो माता जी उसके पहले बता देती है और लाखों डॉलर बरसते हैं उनके उपर वो कुछ भी नहीं है वैदिक मैथमेटिक्स के सूत्र है कोई सीख लेगा तो वो बता देगा उसमें कौन सी खास बात और उनके वारे में अख़वारों में बड़ा बड़ा विज्यापन आता है जिनका दिमाग कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज चलता है जिनके गणित की गणनाए कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज है ऐसी माता जी का व्याख्यान सुनने आईए या दर्शन करने आईए मैं सोचता हूँ कि ऐसी तो सभी माताएं हो सकती है, सभी बहने हो सकती है, सभी भाई हो सकते हैं, बस वैदिक गणित के वो 17 सूत्र सीखने की देर हैं और वो सूत्र अगर आपको सीखने हो, तो पुस्तके उसकी बाजार में उतलब्द हैं मेरी आपको एक विनम्बर प्रात्ना है, वो ये, कि आपके गर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनको वो सूत्र जरूर सिखा दीजे, गणित उनको रोचक हो जाएगा, हमारे देश के बच्चों को गणित में ही सबसे जादा बूरियत आती है, क्योंकि आज जो हम गणित स सिखाते हैं, वो अंग्रेजों के तरीके से सीखते हैं, और अंग्रेजों के तरीके से सिखाते हैं, उसमें रस बिलकुल नहीं है, लेकिन ये जो बैदिक गणित लिखा गया है, इसको सीखने में इतना रस है, कि आप 90 साल के भी हो जाएग, तो भी आप वैसे ही सीखेंगे जैसे पंद्रे सत्रे साल के बच्चे सीखते हैं हमारे भारत में सिक्षा के बारे में जो सबसे गहरी बात है कि सिक्षा को रस्पूर बना के सिखाना हस्ते हस्ते सिखा देना खेलते खेलते सिखा देना गाना गाते गाते सिखा देना गीत गाते गाते सिखा देना दुनिया मे कहीं नहीं है यह